चलिए आज हम लोग स्टार्ट करते हैं solid State. अभी तक जो हम लोगों ने सीखा है ऑर्गेनिक में वो कंटिन्यू रहेगा, वो लेक्चर्स चलते रहेंगे। साथ में ही हम लोग एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं solid State. इंपॉर्टेंट है कंपटीशन एग्जाम्स के लिए और बहुत ईजी सा चैप्टर है, बहुत ही मस्त है और अक्सर क्वेश्चंस इधर से आते रहते हैं। और मतलब इससे आसान सा चैप्टर जिसमें हमें कुछ नहीं चाहिए, कोई फॉर्मूले नहीं चाहिए स्टैंडर्ड, हमें बस सिंपल सा अपना दिमाग होना चाहिए, थोड़ा सा इमेजिनेशन अच्छा होगा तो ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आएगा। अच्छा, स्टार्ट करते हैं हम लोग। सॉलिड स्टेट्स में मेनली हम लोग कुछ पैकिंग्स के बारे में देखते हैं। uh, जैसे हमारे पास एक क्यूब जैसा कुछ होगा, जैसे ये हमारे पास एक क्यूब मैंने इधर लिया है, शायद तुम्हें अच्छे से दिखाई ना पड़े। आ, हमारे पास क्या रहेगा, ऐसे अगर हम लोग क्यूब्स के बारे में सिंपल कुछ बोलें तो क्यूब में कितने कॉर्नर्स होते हैं? चार कॉर्नर जो अपने को ऐसे सामने दिखाई दे रहे होंगे, चार ये कॉर्नर्स, चार कॉर्नर ऐसे बैक साइड में रहेंगे। तो टोटल अपने पास कॉर्नर्स कितने होते हैं? एट। वैसे नहीं दिख रहा हो तो हम लोगों ने यहाँ पे स्ट्रक्चर में ले लिया है। हमारे पास टोटल एक क्यूब में क्यूब की कुछ प्रॉपर्टीज़ हमें ध्यान रखना होगा, ठीक, जो बोला जा रहा है उसे अच्छे से हमें याद रखना चाहिए। आता है तो अच्छी बात है, नहीं आता है तो सीख लो। अभी अपने पास टोटल कितने कॉर्नर्स होते हैं? एट। चार कॉर्नर्स। अगर हम लोग किसी रूम के सेंटर में बैठे हों तो चार कॉर्नर हमें जस्ट सामने दिख रहे होंगे अपनी आंखों के, आ, ये दो, ये दो, टोटल चार। चार हमें बैक साइड में दिख रहे होंगे। ये जो सर्कल्स हैं ऑरेंज कलर के और ब्लू कलर के, वो फ्रंट और बैक साइड के जो अपने पास हैं कॉर्नर्स वहाँ पे लगे हैं, ये कॉर्नर्स को इंडिकेट कर रहे हैं। तो टोटल अपने पास कॉर्नर कितने हैं? टोटल कॉर्नर्स होते हैं एट। अच्छा, ये तो हो गए कॉर्नर्स। एक क्यूब में अगर हमसे कोई पूछता टोटल फेस कितने होंगे, अगर तुम रूम के सेंटर पे बैठे होगे तो एक फेस होगा तुम्हारे जस्ट सामने, एक फेस होगा फेस होगा जस्ट तुम्हारे पीछे बैक साइड में, एक फेस होगा तुम्हारे सर के ऊपर, एक फेस होगा तुम जिधर बैठे हो उसी प्लेन में, एक होगा तुम्हारे राइट साइड में और एक होगा तुम्हारे लेफ्ट साइड में। तो टोटल फेसेस कितने हो जाते हैं? सिक्स। देखो आता हो तब भी अगर ये चैप्टर तुम्हें सीखना है ना तो जो मैं बोल रहा हूँ उसको इमेजिन करते रहो, दिमाग में वो चलना चाहिए जो बोला जा रहा है। नहीं तो जब भी कभी अच्छी चीज़ें मिलेंगी तो तुम बस अपना गधा वाला मुंह दिखा दोगे और कुछ नहीं होगा। चैप्टर बहुत अच्छा सा है, लेकिन एक टाइम पे ऐसा आता है जहाँ पे फिर कुछ समझ में नहीं आता, इसलिए जो बेसिक सी चीज़ बोली जा रही है उसको दिमाग में अच्छे से बिठाते चलो। तो कॉर्नर्स टोटल कितने हैं? एट। फेसेस टोटल कितने हैं? सिक्स। अच्छा, जितने फेस होंगे उतने फेस सेंटर होंगे। देखो मैंने उसी फेस सेंटर पे आ, कुछ एटम्स यहाँ पे रख दिए हैं, या कुछ बॉल्स बोल दो। जैसे ये वाला जो बॉल है, ये जितने भी अपने पास ऑरेंज कलर दिख रहे हैं ना, वो सारे के सारे फ्रंट साइड पे जो सामने फेस होगा ना हमारे साइड में, आ, वो मैंने दिखाया है। तो ये फ्रंट साइड के फेस सेंटर पे लगा है। ये जो ब्लू वाली चीज़ें हैं वो बैक साइड के लिए हैं, और जो येलो वाली चीज़ है ना वो बिल्कुल मिडिल के लिए मैंने दिखाया है। तो हमारे पास टोटल कितने होंगे फेसेस, फेसेस होंगे सिक्स, तो इतने ही रहेंगे फेस सेंटर, और हर एक फेस सेंटर पे एटम्स रखे होंगे। एक ये फ्रंट साइड पे लगा है, एक वो बैक साइड के फेस सेंटर पे लगा है, ये तुम्हारे राइट हैंड साइड पे जो फेस होगा उसके सेंटर पे, तुम्हारे लेफ्ट हैंड साइड के फेस पे जो सेंटर होगा वहाँ पे ये येलो वाला लगा हुआ है। ये येलो वाला जस्ट तुम्हारे सर के ऊपर, खोपड़ी के ऊपर जो फेस है ना उसके सेंटर पे लगा हुआ है ये, और ये येलो वाला जिस पे तुम बैठे हो उसी के सेंटर पे लगा हुआ है, उसी फेस के सेंटर पे। तो टोटल फेसेस सिक्स अपने पास। अच्छा, एक टर्म आता है एज। अगर हम लोग कोई क्यूब बनाएं एक सस्ता सा, जैसे ये अपने पास एक क्यूब है, तो एजेस किनको बोलते हैं? ये ये इनको बोल देते हैं एजेस। टोटल कितने एजेस होते हैं अपने पास क्यूब में? आ, अगर तुम्हें ऐसे देखना है तो तुम इसको तो बड़े आराम से काउंट कर सकते हैं। ये तुम्हारे पास वन टू थ्री फोर ये एजेस हैं, ठीक। अब अगर तुम नीचे जाके देखोगे तो फाइव सिक्स सेवन एट, फिर ऐसे नीचे nine ten eleven twelve, total edges कितने? ट्वेल्व। अगर तुम जहाँ पे रूम में बैठे हो वहाँ पे तुम्हें इमेजिन करना है तो क्या करो, रूम के सेंटर में बैठो, जस्ट सामने वाले फेस को देखो। सामने वाले फेस पे जो एजेस हैं वो तुम्हें दिख रहे होंगे, कॉर्नर वाली लाइंस, एक जो सबसे नीचे जा रहा होगा, दो फेसेस को मिला करके जो आ, हमें कॉर्नर्स की पूरा लाइन मिल रहा है वो एक एज हो गया। तो जो सामने फेस पे देख रहे होगे तो तुम्हें चार एजेस दिख रहे होंगे। जो मिडिल में देख रहे होगे, मतलब मिडिल में देख रहे होगे तो तुम्हें चार मिल रहे होंगे एजेस, और जस्ट तुम्हारे बैक साइड में भी ऐसे चार मिल रहे होंगे। तो टोटल कितने एजेस हो जाएंगे अपने पास? टोटल एजेस हैं ट्वेल्व। इसमें मुझे बोलना हो तो इसमें देख सकते तुम, जैसे ये अपने पास फ्रंट साइड में वन टू थ्री फोर, ठीक। फिर ये हाइट में जो तुम्हें अच्छे से दिख नहीं रहा होगा, ये हाइट में लगा हुआ है चार, ये एजेस। तो मैं अक्सर ऐसे बोलूँगा फोर ये हो गए, फोर मिडिल में एजेस हो गए और फोर नीचे। टोटल एजेस कितने? टोटल एजेस हो गए अपने पास ट्वेल्व, एजेस ट्वेल्व हो गए। अच्छा, आ, जितने एजेस होंगे उतने ही एज के सेंटर होंगे। एज के सेंटर पे जो यहाँ पे मैंने एटम्स दिखाए हैं ना, उनको थोड़ा सा स्टार टाइप में दिखा दिया है। ये देखो जैसे एज के सेंटर पे लगा हुआ है, एज के सेंटर पे लगे, जो फ्रंट साइड पे लगे हुए हैं उनको मैं कैसे दिखा रहा, ऑरेंज कलर में। तो ये फ्रंट साइड के एज के सेंटर पे, फ्रंट साइड के एज के एज के सेंटर पे, यहाँ पे, यहाँ पे, तो ये चार एजेस के सेंटर्स पे लगे हुए एटम्स। बैक साइड पे जो ये सारे लोग चार एजेस के सेंटर्स पे बैक साइड पे। मिडिल में कौन चार लगे हुए हैं, ये देखो एजेस के सेंटर्स पे लगे हुए येलो वाले, ठीक। तो ये एज के सेंटर हो गए। एजेस कितने हो गए अपने पास? ट्वेल्व। कॉर्नर कितने थे? एट। फेस कितने हैं? सिक्स। जितने फेस उतने फेस सेंटर। अच्छा, कोई पूछेगा अच्छा बताओ फेस डायगोनल कितने हैं? फेस डायगोनल, फेस डायगोनल लगाओ थोड़ा दिमाग। फेस, अगर तुम एक फेस को कोई पकड़ लो, अगर हम किसी एक फेस को देख लें, किसी भी एक फेस को, जैसे हमने ले लिया ये एक फेस है, तो एक फेस पे तुम कितने फेस डायगोनल बना सकते हैं? दो फेस डायगोनल बना सकते हैं हम लोग। एक फेस डायगोनल ये, एक फेस डायगोनल ये। फेस के सेंटर से पास होने वाली लाइन उसी को बोल देंगे फेस डायगोनल्स। दो कॉर्नर्स को मिलाओ फेस सेंटर के थ्रू तो उनको बोल देंगे फेस डायगोनल्स। तो एक फेस पे कितने फेस डायगोनल बन जाएंगे? दो। तो कोई पूछे टोटल कितने फेस डायगोनल होंगे एक क्यूब में? एक क्यूब में टोटल फेसेस कितने थे? सिक्स। तो हर एक फेस पे कितने फेस डायगोनल होंगे? दो। तो टोटल फेस डायगोनल कितने हो जाएंगे? ट्वेल्व। एक फेस पे दो तो सिक्स फेस पे ट्वेल्व। अच्छा, एक टर्म आता है बॉडी डायगोनल। बॉडी डायगोनल इसको थोड़ा इधर से समझाना बहुत टफ है। हमें क्या करना होगा, बॉडी का सेंटर देखना पड़ेगा। एक क्यूब का सेंटर, क्यूब का सेंटर कहाँ मिलेगा हमें? क्यूब का सेंटर तो मिलेगा बिल्कुल मिडिल में। अगर तुम रूम के मिडिल में बैठे हो तो जो तुम्हारा खोपड़ी होगा वो बिल्कुल काम कर रहा होगा बॉडी के सेंटर जैसा, ठीक। तो तो जो अपने पास फेस का सेंटर है, जो हमारे पास बॉडी का सेंटर है, बॉडी के सेंटर से पास करने वाली लाइन बनाओ दो कॉर्नर्स को मिला करके, ठीक। वो लाइन होना चाहिए स्ट्रेट, ऐसे नहीं तुमने पता चला दो कॉर्नर्स को लिया और तुमने आ, कुछ ऐसे करके लाइन बना दिया, पता चला एक कॉर्नर कहीं सेलेक्ट किया ऐसे करके, ऐसे लाइन नहीं चाहिए अपने को, ठीक। तो बॉडी डायगोनल अगर तुम बनाओगे ध्यान से, तो जैसे इस कॉर्नर को तुमने सेलेक्ट कर लिया, इसको अगर तुमने लिया तो हम बॉडी के सेंटर से पास होना चाहते हैं, बॉडी का सेंटर इधर कहीं होगा, तो इस कॉर्नर से बॉडी के सेंटर के थ्रू होते हुए इस कॉर्नर तक चले जाओ जो बैक साइड में है, फ्रंट साइड का फेस का कॉर्नर और जस्ट बैक साइड के फेस के सेंटर के कॉर्नर बॉडी सेंटर के थ्रू ले जाओगे तो ऐसे मिलेगा बॉडी डायगोनल। और अगर तुम बॉडी डायगोनल बनाओगे तो टोटल बॉडी डायगोनल कितने होते हैं अपने पास? फोर, ठीक। बॉडी सेंटर से पास होने वाली ऐसे चार लाइन्स होती हैं जिनको हमें ध्यान देना पड़ेगा। Total body diagonals four. अच्छा, तो टोटल एजेस देखो, एजेस अपने पास टोटल कितने होते हैं? ट्वेल्व। फेस डायगोनल कितने होते हैं? ट्वेल्व। बॉडी डायगोनल कितने होते हैं? फोर। अब आते हैं थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन पे सीखते हैं। कंट्रीब्यूशन क्या चीज़ है? एक्चुअली uh, में जो हम लोग अभी पढ़ने चल रहे हैं solid State, उसमें क्या होगा, ये सारे जो क्यूब्स हैं ना वो पास पास में ऐसे uh, बहुत सारे क्यूब्स एक दूसरे के पास रखे होंगे। तो जब हम एक फेस पे कुछ रखेंगे, जो एक फेस होगा किसी क्यूब का वो दूसरे फेस के लिए कॉमन रहेगा। जैसे जैसे तुम्हारा घर हो तो तुम्हारा एक वाल हो सकता है दो रूम के लिए कॉमन हो। ऐसे जब हम लोग solid State में किसी क्यूब के बारे में बात कर रहे होंगे तो उसका हर एक face, each face of a cube, हर एक फेस जो एक क्यूब का है वो कॉमन होता है दूसरे क्यूब के लिए, हर एक फेस, ठीक। आ, तो फिर तो हमें सबका कंट्रीब्यूशन देखना पड़ेगा कि अगर हमने एक फेस पे कुछ रखा है तो उस एक क्यूब के लिए वो कितना पार्ट कंट्रीब्यूट कर रहा है। तो बोलेंगे अगर हमारे पास एक फेस होगा, सोचो एक फेस कितने के लिए कॉमन हो सकता है? हमेशा ही किसी भी तरीके का यूनिट सेल हमारे पास होगा। यूनिट सेल किसको बोलेंगे? किसी एक क्यूब के बारे में पढ़ रहे हो। ऐसे तो हमारे पास इनफाइनाइट क्यूब्स हैं, लेकिन हम पढ़ रहे हैं किसी एक क्यूब के बारे में, तो इसको बोलेंगे यूनिट सेल। और या जो भी अपने पास यूनिट सेल होगा, चाहे जैसा यूनिट सेल हो, चाहे क्यूबिक हो, चाहे हेक्सागन हो, हमेशा जो एक फेस होगा वो दो लोगों के लिए कॉमन होगा।
या फिर जैसे तुम अपने ही यहाँ देख सकते हैं, तुम्हारे यहाँ घर में कोई ना कोई वाल ऐसा जरूर होगा जो दूसरे रूम के लिए कॉमन होगा। तो और दूसरे रूम मतलब दो ही रूम के लिए कॉमन होगा, एक जिसमें तुम बैठे होगे और एक दूसरे वाले रूम के लिए, हर एक वाल। तो तो फिर बोलते जो हैं कि अगर हम एक फेस पे कुछ कर रहे होंगे, उस फेस पे जा करके कोई बॉल रखेंगे तो वो बॉल क्या होगा, दो रूम के लिए कॉमन हो जाएगा, एक अपने रूम जहाँ पे हम बैठे हैं और एक दूसरे वाले रूम के लिए। तो फिर तो बोलेंगे उस बॉल का मेरे वाले रूम में कितना कंट्रीब्यूशन होगा, तो फेस का कंट्रीब्यूशन कितना हो जाएगा, हाफ। क्यों? क्योंकि वो शेयर हो रहा है दो लोगों के बीच में, तो फिफ्टी परसेंट कंट्रीब्यूशन होगा एक के लिए। अच्छा, ऐसे एजेस के लिए देखो तो अगर तुम एजेस के लिए देखोगे तो इसके लिए तो तुम आराम से ऐसे देख सकते हैं कि हमारे पास अगर कोई एज हो, जैसे हम ऐसे दिखा देते हैं, ध्यान से देखते रहना। जैसे हमारे पास है, ये रहा एक फेस, आ, इसके ये रहा एक एज, ये जो मैंने फेस दिखाया इसके नीचे एक क्यूब बना होगा, इधर भी साइड में एक क्यूब बना होगा। मतलब ये तो मैं ऐसे ऊपर से, जैसे तुम्हारे पास बहुत सारे क्यूब रखे हो और तुम जा करके टॉप व्यू देख रहे हो, ऊपर से देख रहे हो, तो क्या होगा, तुम्हें एक क्यूब ये दिख रहा है, एक क्यूब ये दिख रहा है, जिसका तुम्हें फेस ही दिख रहा होगा, और एक जस्ट इसी के ऊपर भी क्यूब होगा, इसके ऊपर भी क्यूब होगा। तो जो ये वाला एज होगा, एज वो किसके लिए कॉमन हो जाएगा, कितने लोगों के लिए कॉमन हो जाएगा, दो नीचे वाले क्यूब के लिए कॉमन होगा और दो इसके ऊपर जो क्यूब बने होंगे उनके लिए कॉमन होगा। ठीक, अगर मैं इधर बोलना चाहूँ तो यहाँ पे देख सकते तुम कि जब तुम इस वाले एज की बात करोगे, ये इसी को तो एज बोलते हैं, वो कितने लो, लोगों के लिए कॉमन होगा, एक तो इस क्यूब के लिए कॉमन है और एक जो इधर क्यूब बना होगा उसके लिए कॉमन है, और इसके ऊपर भी तो क्यूब बनेगा, इसके ऊपर भी क्यूब बनेगा, ऐसे बहुत सारे क्यूब्स रहेंगे। तो कितने लोगों के लिए वो कॉमन रहेगा, चार, दो नीचे और दो ऊपर। तो जो एजेस होते हैं, एजेस का कंट्रीब्यूशन कितना, एजेस चार लोगों के लिए कॉमन रहते हैं, चार क्यूब्स के लिए कॉमन रहते हैं, तो तो उनका कंट्रीब्यूशन कितना हो जाएगा, उनका कंट्रीब्यूशन होगा फिर वन फोर्थ, फेस का कंट्रीब्यूशन हाफ और एज का कंट्रीब्यूशन वन फोर्थ। कुछ लोगों को अभी समझ में नहीं आ रहा होगा ये एज कंट्रीब्यूशन फेस कंट्रीब्यूशन क्या है। एक्चुअली में क्या होगा, जो एटम्स होंगे ना वो फेस पे एज पे जाएंगे, वहां पे लग रहे होंगे, किसी स्पेशल लोकेशन पे लगते हैं, तो तो हमें देखना होगा कि वो फिर एक क्यूब के लिए कितना परसेंट आ, आ, उसका पार्ट जो है एक क्यूब के लिए शेयर हो रहा है। ऐसे तो वो शेयर कई सारे रूम में हो रहा होगा, तो एक रूम में उसका पार्ट कितना आ रहा है, तो फेस के लिए कितना आएगा। अगर एक फेस पे तुमने एक एटम रखा तो एक फेस के लिए वो उस क्यूब में, एक क्यूब में कितना कंट्रीब्यूशन देगा, हाफ। एज कितना कंट्रीब्यूशन देगा, वन फोर्थ, और कॉर्नर कितना कंट्रीब्यूशन देगा, कॉर्नर तो तुम आराम से समझ सकते हो भगवान, जैसे अपने पास मैंने ऐसे दिखा दिए, यहाँ है एक कॉर्नर, चार नीचे ऐसे क्यूब बने होंगे, चार जस्ट इसी के ऊपर, इधर भी एक क्यूब होगा, इधर भी एक क्यूब होगा, इधर भी एक क्यूब होगा, इधर भी, तो ऐसे टोटल अपने पास आ, ये एक कॉर्नर कितने क्यूब के लिए कॉमन हो जाएगा। अगर तुम जिस रूम में बैठे हो ना उसी में भी ध्यान से देख लोगे तो तुम्हें क्या दिखाई देगा, कि आ, किसी एक कॉर्नर को सेलेक्ट कर लो। देखो वो एक तो तुम्हारे रूम के लिए कॉमन है जहाँ पे तुम बैठे हो, और जस्ट तुम्हारे वो नीचे ऐसे चार क्यूब्स होंगे जिसके लिए कॉमन होगा, एक जस्ट तुम्हारे सामने और एक जो तुम्हारे साइड में किसी फेस के साइड में जो तुम्हारे रूम बना होगा उसके साइड में, मतलब टोटल नीचे नीचे चार ऐसे रूम होंगे जिसके लिए वो कॉमन होगा। एक तो जहाँ पे तुम हो तुम्हारे सामने, और एक तुम्हारे साइड में और उसके सामने, ऐसे चार क्यूब ऊपर। तो कॉर्नर कितने क्यूब के लिए कॉमन होते हैं? एट। एक कॉर्नर एट क्यूब के लिए कॉमन रहता है। तो तो एक कॉर्नर का कंट्रीब्यूशन कितना होगा एक रूम में? एक कॉर्नर का फिर कंट्रीब्यूशन हो जाएगा वन एट, ठीक। अच्छा, बॉडी सेंटर का कंट्रीब्यूशन, अच्छा एक रूम में आ, एक क्यूब में कितने बॉडी सेंटर होंगे? एक रूम ले लोगे तो एक ही बॉडी सेंटर होगा उसमें, ये भी कोई क्वेश्चन थोड़ी ना होता है। तो बॉडी सेंटर कितने हो जाएंगे? एक। और बॉडी सेंटर कहाँ रहेगा? बॉडी सेंटर तो बॉडी के अंदर रहेगा बिल्कुल, उसका किसी दूसरे रूम के लिए कुछ कॉमन रहेगा क्या? नहीं, कुछ भी कॉमन नहीं रहेगा, ठीक। तो तो उसका कंट्रीब्यूशन कितना होगा? एक बॉल तुमने उठा के किसी रूम के बॉडी के सेंटर पे रख दिया तो तो हंड्रेड परसेंट उसी रूम में रहेगा, वो दूसरे के साथ शेयर नहीं होगा। अच्छा, तो ये तो हो गए सिंपल सी चीज़ें। एजेस कितने थे? ट्वेल्व। फेसेस कितने थे? सिक्स। और फेस डायगोनल कितने बनाए हम लोगों ने? ट्वेल्व, क्योंकि एक फेस पे दो फेस डायगोनल, तो टोटल हो गए ट्वेल्व। बॉडी डायगोनल कितने बनाए? चार। बॉडी डायगोनल अच्छे से देख लेना। एज कंट्रीब्यूशन कितने होंगे? एजेस पे जो एटम्स लगे होते हैं वो चार के लिए कॉमन होते हैं। एजेस पे कोई होगा तो दो नीचे और दो ऊपर के लिए, तो एज का कंट्रीब्यूशन कितना हो जाएगा? One fourth. कोई फेस पे लगा होगा तो उसका कंट्रीब्यूशन कितना होगा? हाफ। क्यों? क्योंकि वो दो लोगों के लिए कॉमन होता है। कॉर्नर कंट्रीब्यूशन कितना होगा? कॉर्नर पे जब भी कोई एटम जाएगा तो एट क्यूब्स के लिए कॉमन होता है, चार नीचे चार ऊपर, तो टोटल ऐसे कितने हो जाएंगे कॉर्नर के contribution? One eight. Body centre contribution कितना होगा? बॉडी सेंटर का कंट्रीब्यूशन हंड्रेड परसेंट एक ही रहेगा। अच्छा, अब आ, कुछ ऐसी चीज़ बोलने चल रहे हैं जिनको शायद तुम्हें टफ लग सकता है, ठीक, तो इसलिए ध्यान से उसे अच्छे से सीखना। आ, इसका इंपॉर्टेंस बहुत होगा, जब भी अच्छे क्वेश्चंस होंगे तो हमें बहुत मज़ा आएगा इन सभी चीज़ों का यूज़ करने में। अपने से बोला जा रहा है total number of edges passes from one corner. Total number of edges passes from one corner. जिस रूम में बैठे हो किसी एक कॉर्नर को सेलेक्ट कर लो और आदत डालो कि उसी कॉर्नर को तुम हमेशा देखोगे। जब भी मैं बोलूंगा एक कॉर्नर को देखो तो तुम उसी कॉर्नर पे ध्यान देकर जाओ। तो हमसे बोला जा रहा है total number of edges passes from one corner. तुम जाओ किसी एक एक कॉर्नर को सेलेक्ट कर लो, जैसे मैंने इस कॉर्नर को सेलेक्ट कर लिया। अब यहां से कितनी एजेस पास होंगी देखना, एक एज तो ये, एक एज नीचे जा रहा होगा, एक एज जा रहा होगा इधर। अच्छा, जो एज इधर आ रहा है ऐसे पीछे भी साइड में क्यूब होंगे तो ये पीछे भी जा रहा होगा एक एज, इधर भी एक एज जा रहा होगा और ये ऊपर। अच्छे से बोला जाए ना तो जिस रूम में तुम बैठे हो अगर कॉर्नर पे जाओगे तो देखोगे वहां पे कुछ ऐसे बन रहा होगा, एक तो उस कॉर्नर से नीचे की तरफ एक लाइन आ रही होगी जो तुम्हारे रूम में बना होगा, एक तो उसी से साइड में इधर जा रहा होगा और एक जस्ट तुम्हारे साइड में। अच्छे से इनको बोलें तो इनको मैं ऐसे बोल सकता हूं, ये बिल्कुल एक्स वाई जेड एक्सिस बना रहे होंगे। ये वाला जो है वो कहाँ रहा होगा, ये जस्ट ऊपर ऐसे, तो तो जब भी तुम एक कॉर्नर के पास जाओगे ना तो देखोगे ना कि तुम्हारे पास जो टोटल एजेस होंगे वो बिल्कुल एक्स वाई जेड एक्सिस जैसा काम करते हैं। ऐसे एक कॉर्नर से टोटल कितने एजेस पास होंगे तो बोलेंगे एक ये दो तीन, तीन तो तुम्हें साफ दिख रहे होंगे सारे नाइन्टी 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 पे, और जस्ट उन्हीं के अपोजिट जिसको तुमने बचपन में कभी बोला होगा X X dash Y Y dash, इस तरीके से। तो तो एक कॉर्नर से टोटल एजेस कितने पास होंगे एक कॉर्नर से? अगर एक कॉर्नर पे खड़े हो जाओ तो अगर तुमसे कोई बोले कि केवल तुम एज के अलोंग चल सकते हैं, तो हम लोग किधर किधर जा सकते हैं एक कॉर्नर पे रह करके? एक तो तुम पीछे जा सकते हैं उसी एज के अलोंग, एक जस्ट सामने जा सकते हैं, दो हो गया। एक उसी के अलोंग ऊपर चले गए, एक नीचे चले गए, एक साइड में नाइन्टी पे और एक नाइन्टी पे और, तो ऐसे टोटल अपने पास एजेस होंगे। अगर तुमने एक्स वाई को प्लेन बोल दिया तो ये जेड बिल्कुल ऊपर जैसा होगा इस कॉर्नर से टोटल एजेस। तो number of edges passes from one corner, number of edges passes from one corner. ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आता हो नहीं आता हो फर्क नहीं पड़ता है, बस तुम अच्छे से दिमाग में बिठाते रहो अगर इस चैप्टर को अच्छे से सीखना है तो। तो total number of edges passes from one corner कितने हो जाएंगे? सिक्स। अच्छा, total number of faces attached with one corner, इसको एक मिनट बाद देखते हैं, पहले ये देखो total number of body diagonals passes from one corner. एक कॉर्नर पे अगर तुम चले जाते तो एक कॉर्नर कितने क्यूब के लिए कॉमन होगा? एक कॉर्नर कितने क्यूब के लिए कॉमन रहेगा? चार नीचे क्यूब के लिए कॉमन होगा, चार ऊपर क्यूब के लिए कॉमन होगा एक कॉर्नर। अच्छा ध्यान से देखो, एक कॉर्नर से क्या एक क्यूब में एक ही बॉडी डायगोनल बना सकते तुम? अगर एक कॉर्नर तुम सेलेक्ट कर लोगे तो एक क्यूब में तो एक ही बॉडी डायगोनल बनेगा। तो अगर तुम अच्छे से दिमाग में लगा रहे होगे तो कॉर्नर पे जाकर के देखो तो हम लोग कितने बॉडी डायगोनल्स एक कॉर्नर से क्रिएट कर सकते हैं, एक ही कॉर्नर से। कॉर्नर छोड़ नहीं देना, जिस कॉर्नर के बारे में बोला जाए वहीं पे जाकर के बिल्कुल बैठो, उसी के बारे में सोचो। तो एक कॉर्नर से टोटल कितने बॉडी डायगोनल्स निकल रहे होंगे? चार नीचे निकाल सकते हैं, हर एक क्यूब में एक बॉडी डायगोनल, हर एक क्यूब में एक बॉडी डायगोनल निकल सकता है। कॉर्नर से बॉडी सेंटर के थ्रू होते हुए एक ही तो लाइन बना सकते तुम। तो चार नीचे क्यूब हैं, चार ऊपर क्यूब हैं, तो कितने टोटल बॉडी डायगोनल्स होंगे जो पास होंगे एक कॉर्नर से? एट। कैसे बोलेंगे? एक कॉर्नर एट क्यूब के लिए कॉमन है, और अगर हम एक कॉर्नर को सेलेक्ट करते हैं तो एक क्यूब में तो एक ही बॉडी डायगोनल बना सकते हैं। तो टोटल कितने बॉडी डायगोनल बना सकते हैं हम लोग? टोटल बॉडी डायगोनल्स जो एक कॉर्नर से पास होगा, एक कॉर्नर से। अब जो ये चीज बोला जा रहा है वो एक क्यूब के लिए नहीं है, ये तो पास में बहुत सारे क्यूब्स हैं, सबको लेकर के बोला जा रहा है। जब भी जब हम लोग कॉर्नर जाएंगे, कॉर्नर तो बहुत सारे रूम को लेकर के शेयर कर रहा है, तो तो हम उन सबको मिला करके देख रहे हैं कि एक कॉर्नर पे अगर हम बैठ गए और हमसे कोई बोले कि बॉडी डायगोनल के अलोंग चल के दिखाओ तो कितने तरीके से जा सकते हैं। तो टोटल हमारे पास कितने बॉडी डायगोनल्स मिलेंगे एक कॉर्नर से? एट। अच्छा, total number of faces attached with one corner, total number of faces attached with one corner. लगाओ दिमाग, इस नंबर को देख करके दिमाग में ये नहीं सोचो कि ये रट डालेंगे हम, बिल्कुल नहीं काम चलेगा। जब भी क्वेश्चन में आएगा बहुत अच्छे से घुमा दे घुमा देगा और तुम्हारा दिमाग नहीं काम कर रहा होगा तब। अभी दिमाग में सोचो एक कॉर्नर पे चले जाएं तो कितने फेसेस होंगे जो एक कॉर्नर को टच कर रहे होंगे, टोटल नंबर ऑफ फेसेस जो एक कॉर्नर को टच कर रहे होंगे। अच्छा, मतलब अगर तुम कॉर्नर पे खड़े हो जाओ, तुमसे कोई बोले चलो तुम कॉर्नर पे रह करके फेस के अलोंग जा सकते, तो हम कितने तरीके से जा सकते। तो अगर हम चार आसान आसान चीज़ें बोलें, जैसे हमारे पास किसी बहुत सारे क्यूब का ये मैंने चार उठा लिए, ये एक कॉर्नर हो गया, सारे क्यूब हैं, बस मैं ऊपर से देख रहा हूँ, हम लोग ऊपर से देख रहे हैं, तो फिर हमें कितने दिखाई देंगे, तो ये चार फेसेस दिखाई दे रहे होंगे। ये एक कॉर्नर है, तो हम लोग इस फेस के अलोंग जा सकते हैं, इस फेस के अलोंग जा सकते हैं, इस फेस के अलोंग जा सकते हैं, इस फेस के अलोंग। तो ये चार तो साफ साफ होंगे। अगर तुम एक कॉर्नर देख रहे हो तो जो फाइन लगा है वो वाला फेस, जिस जिस पे फाइन लगा हुआ है तुम्हारे रूम में, उस कॉर्नर को अगर सेलेक्ट करो तो ऐसे कितने फेसेस होंगे, एक तुम्हारे रूम में होंगे, नीचे कितने चार कॉर्नर कितने क्यूब के लिए कॉमन था, एट के लिए, चार नीचे होंगे चार ऊपर होंगे। तो जो चार नीचे होंगे उनके देखो फेसेस, जो ऊपर जो बिल्कुल तुम्हारी खोपड़ी वाला फेस है वो तो कॉर्नर से ही अटैच है, वो यही चार फेसेस हैं। तो ये चार फेसेस हैं जो कॉर्नर से अटैच हैं। और अब जो मैं बोलने जा रहा हूँ उनको थोड़ा ध्यान से सुनना, मैं इधर दिखा देता नहीं तो शायद तुम्हें दिखे भी ना। इस कॉर्नर से, अच्छा ये वाला जो फेस होगा क्या इसी कॉर्नर से अटैच होगा, है? ये वाला जो कॉर्नर है उससे अटैच ये वाला फेस रहेगा ना, ये वाला फेस, ये वाला भी फेस उसी कॉर्नर से अटैच है, उस कॉर्नर से। अच्छा ये वाला फेस अटैच है तो जस्ट इसी के ऊपर भी एक फेस होगा, इसके भी इधर एक फेस होगा, तो टोटल अपने पास फेसेस जो होंगे इस कॉर्नर से अटैच्ड। कंफ्यूजन आ रहा होगा, टोटल अपने पास फेसेस कितने, चार, ये समझ में आए, ठीक। अच्छा ये तो तुम जानते कि ये तो ऐसे नीचे गया होगा क्यूब बनाते हुए, ऐसे ही ऊपर भी क्यूब आए होंगे, हैं। ये जो कॉर्नर है ये चार फेसेस के लिए तो कॉमन हो गया। अब ये जो क्यूब, ये तो ऐसे स्क्वायर नहीं है ना, ये तो नीचे भी क्यूब जा रहा है ऊपर भी क्यूब आ रहे हैं, तो ऐसे ऊपर भी क्यूब होंगे नीचे भी क्यूब होंगे। तो होगा क्या, जो ये एजेस है ना, जब नीचे क्यूब बना होगा तो इसी एज के अलोंग क्या रहा होगा, फेस, इसी एज के अलोंग क्या रहा होगा, फेस, इसी एज के एज के अलोंग क्या रहेंगे, फेस, इसके एज के अलोंग क्या रहा होगा, फेस। तो चार तो ये फेस जो तुम्हें दिख रहे हैं, और जब ये नीचे गया होगा क्यूब, सारे ये तो क्यूब हैं, जब नीचे वाले क्यूब को देखोगे तो ये सारे एज के अलोंग क्या रहा होगा, फेस। तो चार ये फेस और हो जाएंगे, और ये वाला क्यूब ऐसे नहीं कि नीचे ही गया होगा, ऊपर भी आएंगे, तो चार ऊपर भी एजेस चले आएंगे, तो चार ऊपर भी फेस आ जाएंगे। तो एक कॉर्नर से टोटल फेसेस जो अटैच होते हैं चार, ये चार फेसेस अटैच होते हैं ये बिल्कुल नीचे वाले, और चार फेसेस अटैच होते हैं बिल्कुल ऊपर वाले। तो टोटल फेसेस अटैच होते हैं एक कॉर्नर से, number of faces attach with one corner, वो हो जाते हैं अपने पास ट्वेल्व। नहीं समझ में आया तो अच्छे से सीखो, कभी जिंदा रहोगे इस वायरस के बाद तो हम लोग मिलेंगे तो फिर से सीखेंगे, या जो भी डाउट होगा उसको क्लियर कर देंगे। लेकिन अभी अभी इनको ऐसे ध्यान से देख करके रखो कि total number of faces attach with one corner कितने होते हैं, ट्वेल्व।
Total number of body diagonals कितने थे, eight. Total number of edges, total number of body diagonals passes from one corner, ठीक, ये है eight. Total number of edges वो सिक्स। अच्छा, एक आ, दो चार छोटी छोटी चीज़ें और है जो मैं बोल देता। फेस डायगोनल का लेंथ कितना होगा, अगर तुमने क्यूब ले लिया उसका तुमने साइड लेंथ ले लिया ए, ये भी ए, तो ये कितना होगा? बिल्कुल कभी सुना होगा तुमने पाइथागोरस बाबा के बारे में, क्या करते हो उधर, ये कितना होगा, हैं, root over a square plus a square, कितना हो जाएगा ये? हम्म ऐसे नहीं करना कि a square a a square a तो ये टू ए बन गया। ऐसे तो तुम लोग बाय वाले कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, ए रूट टू। तो फेस डायगोनल का लेंथ कितना, ए रूट टू। ऐसे बॉडी डायगोनल का लेंथ कितना होगा, निकालो, कितना आ जाएगा, a root three. Body diagonal का लेंथ कैसे निकालोगे? अरे बॉडी डायगोनल तो जैसे मान लो ये हमने ले लिया एक बॉडी डायगोनल जे, ठीक, तो बॉडी डायगोनल को अगर हम लोग दूसरे तरीके से जाना चाहें बॉडी डायगोनल के अलॉन्ग, तो क्या होगा, जिस कॉर्नर से तुमने सेलेक्ट किया था उसी से नीचे चले आओ, तो क्या मिलेगा तुम्हें, जैसे तुम नीचे आओगे तो तुम्हें मिलेगा एक एज, एज का लेंथ कितना, ए। फिर जो नीचे वाला एज आया उसके थ्रू उस कॉर्नर के अलॉन्ग चले जाओ, ये भी एक एज है, कितना है इसका लेंथ, ए। अच्छा नहीं, जब नीचे आओगे तो तुम्हें, अगर तुमने एज के अलॉन्ग चले गए तो तब फिर तुम वहाँ नहीं पहुँच पाओगे जहाँ तुम्हारे पास बॉडी डायगोनल है, ये फिर बन जाएगा फेस डायगोनल, जो तुमने थोड़ी देर पहले देखा था कि अगर ये हमारे पास फेस होता और ये ए ए रहता तो ये क्या बनेगा, फेस डायगोनल। तो क्या होगा, उस कॉर्नर से नीचे आओ ए डिस्टेंस पे, फिर किधर के अलॉन्ग चले जाओ, फेस डायगोनल के अलॉन्ग, और फेस डायगोनल का लेंथ जो तुमने अभी निकाला कितना, ए रूट टू। अब इसका लेंथ तुम कैलकुलेट कर लो, कितना मिल जाएगा, ए रूट थ्री। ये कौन है, ये है अपने पास बॉडी डायगोनल। अच्छा, आ, इतनी सारी चीज़ें देखने के बाद अब हम लोग कुछ छोटे छोटे क्वेश्चंस कर लेते हैं, ठीक। दिमाग में क्या रखें अभी के लिए, अभी बस दिमाग में ये रखो, कॉर्नर का कंट्रीब्यूशन कितना है वन बाई एट, फेस का कंट्रीब्यूशन कितना है वन बाई टू, एज का कंट्रीब्यूशन कितना है वन बाई फोर। रट डालोगे रट डालोगे तो फिर हो चुका ये चैप्टर, ये चैप्टर बिल्कुल रटने वाला है नहीं उतना, ठीक। अच्छे से दिमाग लगाओगे तो बहुत आसान सा चैप्टर है, जो बोला जा रहा है उसे ध्यान रखो। चलो आओ, क्वेश्चंस कैसे रहेंगे अपने पास, कुछ और क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिनमें हमसे बोलता है फॉर्मूला बनाओ कुछ, ठीक। क्या बोलेगा हमें, एक एक करके हम देख लेते हैं। हमारे पास जैसे हमसे बोल रहा है ए टाइप्स का एक एटम है, मतलब ए को मैं एक बॉल जैसा मान लो तुम, आ, बिल्कुल स्फेरिकल जैसा। ये ए टाइप के कुछ एटम्स हैं जो कॉर्नर्स पे लगे हैं, कॉर्नर्स पे क्यूब के, ठीक, सारे कॉर्नर्स पे। और जो ए टाइप का एटम है वो लगा है सारे के सारे फेस सेंटर पे, तो हमसे पूछेगा बताओ इफेक्टिव नंबर ऑफ ए, मतलब वो जो बॉल है effective number of A in one cube. तो कैसे देखेंगे, बोलेंगे जो अपने पास ए है वो कॉर्नर पे जा रहे हैं, एक क्यूब में कितने कॉर्नर होते हैं, हमें एक ही क्यूब में ये सब देखना होता है। एक क्यूब में कितने कॉर्नर होते हैं, एट। अच्छा, एक कॉर्नर का कंट्रीब्यूशन कितना होता है, वन बाई एट। तो अगर वो सार एक कॉर्नर से तो वन बाई एट देता, तो एट कॉर्नर से कितना दे देगा, eight into one by eight. और भी कहीं गया है, कहाँ गया है ए, फेस के सेंटर पे। टोटल फेसेस कितने थे, सिक्स, तो फेस सेंटर कितने होंगे, सिक्स ही रहेंगे। अच्छा, जो फेस पे जाएगा वो कितना कंट्रीब्यूशन देगा, हाफ। क्यों, क्योंकि फेस दो लोगों के लिए कॉमन होता है। तो तो ये हो जाएगा सिक्स इंटू हाफ, तो टोटल कितना हो जाएगा भाई, ये one plus three, one plus three कितना हो जाता है आजकल, केवल वन प्लस नहीं, मोबाइल नहीं बोला जा रहा है, वन प्लस थ्री कितने हो जाएंगे, फोर। तो टोटल इफेक्टिव ए आ गए एक क्यूब में कितने होंगे। अच्छा, ये तो हो गया केवल ए, मतलब एक क्यूब में चार ए लगे हुए थे, वही बार बार रिपीट होते रहेंगे, ऐसे बाद में दूसरे क्यूब में, दूसरे क्यूब में ऐसे। अच्छा, इसी को मैं ऐसे बोल देता कि ए जा रहा है कॉर्नर पे और जो बी है वो जा रहा है फेस के सेंटर पे। कॉर्नर बोलने का मतलब सारे कॉर्नर्स पे जा रहे हैं और ये सारे फेस सेंटर पे जा रहे हैं। अब हमसे बोलेगा कि जो इस तरीके का हमारे पास क्रिस्टल बन करके आएगा जहां पे ए टाइप के एटम्स कॉर्नर्स पे लगे होंगे, बी टाइप्स के एटम फेस सेंटर पे लगे होंगे, तो हमें ऐसे जगहों पे क्या करना है, ऐसे कंपाउंड का फॉर्मूला बताना है। चलो कैसे बोलेंगे, फॉर्मूला हमसे पूछेगा। फॉर्मूला मतलब जैसे N A C L, C A C L two ऐसे होता है ना, वहां पर भी जो कैल्शियम और सी एल है ऐसे कहीं लगते हैं जा करके। अभी मैं वो सब ना बोल करके बस इस ए और बी बोल देता। ए गए हैं कॉर्नर पे, कितने कॉर्नर होते हैं एक क्यूब में, एट, उनका कंट्रीब्यूशन कितना होता है, वन बाई एट। ये कौन है, ये है ए। फॉर्मूला बोलना होगा तो ऐसे बोलेंगे। अच्छा बी कहाँ है, फेस सेंटर पे। फेस सेंटर कितने होते हैं, सिक्स, तो और उनका कंट्रीब्यूशन कितना रहता है, फेसेस पे जो भी जाएंगे उनका कंट्रीब्यूशन हाफ रहेगा। तो ए एक रूम में कितने हो जाएंगे, ए हो जाएंगे वन। देखो क्यों, क्योंकि ए तो गया है केवल कॉर्नर पे, बी गया था, बी टाइप का एक एटम था, वो गया था फेस सेंटर पे, उसका कंट्रीब्यूशन वन बाई टू था, तो बी कितने हो गए एक रूम में या एक क्यूब में कितने, थ्री। तो फॉर्मूला क्या बन गया, ए बी थ्री। ठीक, ए बी थ्री बन गया फॉर्मूला। बस जय हिंद जय भारत, यही करना है अपने को। अच्छा, अगर अपने को बोला जाए, अपने को ही बोला जा रहा है, क्या बोला जा रहा है कि ए टाइप के एटम्स हैं जो गए हैं एज सेंटर पे, बी टाइप्स के एटम्स हैं जो गए हैं बॉडी सेंटर पे, और सी टाइप्स के एटम्स हैं जो गए हैं कॉर्नर पे। और हमसे पूछ रहा है अपनी शैतान खोपड़ी लगाओ और बताओ फॉर्मूला क्या होगा। तो बोलेंगे ए गए हैं एज सेंटर पे, बी गया है बॉडी सेंटर पे, सी गए हैं कॉर्नर पे। एज सेंटर पे एजेस कितने होते थे? ट्वेल्व। तो एज का कंट्रीब्यूशन कितना होता है? एज का कंट्रीब्यूशन वन फोर्थ। क्यों? क्योंकि एजेस चार लोगों के लिए कॉमन होते हैं। ऐसे बी कहाँ गया है? बॉडी सेंटर पे। बॉडी सेंटर कितने होते हैं? बॉडी सेंटर तो एक ही होता है एक रूम में। अच्छा, उसका कंट्रीब्यूशन कितना होता है? बॉडी सेंटर है तो बॉडी के अंदर रहता है, उसका कंट्रीब्यूशन कितना? हंड्रेड परसेंट, मतलब वन। अच्छा, सी कहाँ गया है? कॉर्नर पे। टोटल कॉर्नर कितने होते हैं? एट, और उनका कंट्रीब्यूशन कितना होता है? One by eight. बस ना क्या ए थ्री, अब इसी को सॉल्व कर लो भगवान, B C, A three B C, ये हो जाएगा अपने पास फॉर्मूला। ठीक, चलो एक और लल्लू सा ले लें। अगर हम हमसे बोला जा रहा है जो अपने पास ए टाइप्स के एटम्स हैं वो लगे हैं <clears throat> कहाँ लगे हैं भाई? चलो ले लेते हैं, वो कॉर्नर पे लगे हैं, साथ में वही लगा है फेस के सेंटर पे भी। कौन? ए टाइप के एटम। और जो बी टाइप के एटम्स हैं वो कहाँ पे लगे हैं? वो लगे हैं बॉडी सेंटर पे। तो तो क्या क्वेश्चन वही है, फॉर्मूला बताओ फिर। अच्छा कैसे बनेगा फिर? आओ, ए गया है कॉर्नर पे, कॉर्नर कितने होते हैं? एट, कंट्रीब्यूशन कितना होता है? One by eight. और कहाँ गया है? फेस सेंटर पे, फेसेस कितने होते हैं? सिक्स, फेस सेंटर कितना होता है? सिक्स, कंट्रीब्यूशन कितना होता है? हाफ। तो दो जगह गया तो प्लस, मल्टीप्लाई नहीं कर देना। बी बी गए हैं बॉडी सेंटर पे, तो बॉडी सेंटर कितने होते हैं? एक, कंट्रीब्यूशन कितना होता है? Hundred percent. तो फॉर्मूला क्या बन गया? वन यहाँ से आ जाएगा, थ्री यहाँ से, टोटल कितने हो गए? फोर। तो ए फोर बी, ठीक, ए फोर बी, कुछ याद आ रहा है? ए फोर ई, एसिड, जो मैंने वहां पे कभी बोला था, alkene alkyne acid amide ester. चलो वो तो मैं ऐसे मजाक के लिए बोल रहा हूँ। वहाँ पे एक फार्मूला हम लोग याद करते थे, सोडियम बोरोहाइड्रेट उन लोगों को रिड्यूस नहीं करता था, लेकिन यहाँ पे हमसे फार्मूला पूछ रहा था तो ये हमें मिल जाएगा ए फोर बी, फार्मूला मिल गया, यही मिला आंसर। ठीक, अच्छा थोड़ा सा इसे और खूबसूरत बनाया जाए। कैसे बनाते हैं खूबसूरत? देखो अपने पास बोल रहा है ए टाइप के जो एटम्स हैं सारे के सारे कॉर्नर पे तो गए हैं, ऑल कॉर्नर्स पे ए हैं, बट फ्रॉम वन कॉर्नर, सारे कॉर्नर पे ए है, but from one corner A is missing.
जैसे अभी निजामुद्दीन वाले वायरस मिसिंग है, पता नहीं चल रहा है वो लोग कहाँ कहाँ गए। तो ए ऑल कॉर्नर्स पे गया है, but one corner but from one corner A is missing, और बी गया है अपने पास फेस सेंटर पे। हमसे बोल रहा है चलो लगाओ अपनी शैतान खोपड़ी, बताओ हमें फॉर्मूला। तो क्या करें, ए कहाँ गए हैं, कॉर्नर पे। अच्छा कॉर्नर कितने होते हैं भगवान, कॉर्नर होते हैं एट, लेकिन सारे कॉर्नर पे तो वो गया, लेकिन एक कॉर्नर से वो गायब हो गया है। तो टोटल कितने कॉर्नर पे वो गया, सेवन पे गया। पहले तो एट होते थे, सारे पे जाता तो एट ही रह जाता, लेकिन एक जगह से वो गायब है। इसका मतलब एट में से एट में तो गया नहीं, एक में नहीं गया है, तो एट माइनस वन। अच्छा जितने पे भी गया होगा कंट्रीब्यूशन कितना देगा, वन बाई एट। क्यों? क्योंकि गया है कॉर्नर पे, ये है कॉर्नर वाले। अच्छा बी कहाँ गया है, बी गया है फेस सेंटर पे। फेस सेंटर कितने होते हैं, सिक्स। कंट्रीब्यूशन कितना होता है, हाफ। एक सेकेंड लगेगा तुम्हें फॉर्मूला बनाने में। कितना हो जाएगा ये, A seven by eight B three. ऐसे लिख दोगे नहीं, इतना गंदा फॉर्मूला थोड़ी ना देखने को मिलता है। तो क्या हो जाएगा ये, ए सेवन बी, और ये मल्टीप्लाई कर दो, शायद तुम्हें आता हो ये टेबल, कितना हो जाएगा ये twenty four, A seven B twenty four. तो ऐसे छोटे छोटे फॉर्मूले बन सकते हैं अपने पास। आ, और ऐसे क्वेश्चन दिया जाए, चलो आओ, हमसे बोल रहा है बी गया है फेस सेंटर पे, but from one face centre it is missing. B गया फेस सेंटर पे, लेकिन एक फेस सेंटर से जो बी है वो गायब है, and in place of B A is present. मतलब मतलब तुम्हें क्वेश्चन ही नहीं दिख रहा था। हमें बी फेस सेंटर पे गया है, लेकिन एक फेस सेंटर से बी गायब है, और वहां पे जाके देखा गया तो बी नहीं, वहां ए दिख रहा है। इतनी डेंजरस सी कहानी दिया है। हाँ, और ए कहां गया है, और ए बोल रहा है चलो वो गया है कॉर्नर पे। इसका मतलब ए दो जगह गया है, कहां कहां, एक तो वहां जहां से बी गायब है वहां पे ए है, और एक कहां गया है कॉर्नर पे, और बी कहां गया है फेस सेंटर पे। लेकिन उसकी किस्मत फूटी है, एक फेस सेंटर से वो गायब है। तो तो हमें बोल रहा है फॉर्मूला बताओ, चलो फॉर्मूला बताना है अपने को। तो क्या करें, शैतान खोपड़ी घुमाएं और देखें इधर, पहले एक ही बात कर लें।
चलो कर लेते हैं। ए कहाँ गया है? ए गए हैं सारे कॉर्नर पे, सारे कॉर्नर पे गए, हाँ। वो कहीं से गायब है क्या? नहीं, तो एट कॉर्नर होंगे, contribution one by eight. Plus कहीं और भी गया है, कहाँ? जहाँ से बी गायब है। अच्छा बी कितनी जगह से गायब है? एक ही जगह से तो गायब है, तो वहां पे कौन कौन गया है? ए। तो ए गया है एक फेस सेंटर पे। क्यों भाई? टोटल पे तो बी गया है, बस एक जगह से ही बी गायब है, जहां से बी गायब है वहां गया है ए, तो इसका मतलब ए कहीं और गया है, इसलिए प्लस कर रहे हैं। तो एक ही गया होगा एक ही फेस सेंटर पे, तो वन इंटू फेस सेंटर पे जो भी जाएगा कंट्रीब्यूशन कितना हो जाएगा? हाफ। अच्छा बी कहाँ गया? फेस सेंटर पे। फेसेस कितने होते थे? सिक्स, लेकिन उसका किस्मत खराब है, सारे पे वो जा नहीं पाया, एक जगह से वो गायब था, तो सिक्स माइनस वन, और फेस का कंट्रीब्यूशन कितना? हाफ। तो तुम्हें फॉर्मूला क्या मिल जाएगा? आओ बनाते हैं फॉर्मूला। ये हो जाएगा वन प्लस हाफ और ये हो जाएगा बी, ये कितना हो जाएगा? फाइव बाई टू। क्या करें करेंगे, ये हो जाएगा थ्री बाई टू, ये फाइव बाई टू, और सिंपल रेशियो बनाने के लिए इसको हम लोग लिख सकते हैं ए थ्री बी फाइव, बाद में टू से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ये बनेगा पहले ये A three by two B five by two, तो बन जाएगा ऐसे। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस खुद बनाओ, प्रैक्टिस करो, फॉर्मूला बनाओ। एक दो मैं दे रहा, उनको कर लेना मन करे तो। हमसे बोल रहा है ए गया है सारे कॉर्नर पे, और ये बन जाए तो कमेंट कर सकते नीचे, ठीक। अगर हाथ वाथ काम कर रहा हो, सो नहीं गए हो तो फिर दे देना इसका आंसर, ठीक। और जब भी सोया करो तो गिर जाया करो उधर जो रेड वाली बटन है, लेकिन छोड़ो, आओ इधर देखो, ए है कॉर्नर पे, but from two corner A is missing, ठीक। और बी गया है फेस सेंटर पे, इसका फॉर्मूला बताना। दिख रहा है? दिखेगा ही, आंखें अगर तुम खुली रखोगे तो। ऐसे और भी बोल रहा है, चलो पी टाइप के एटम्स हैं, वो गए हैं face centre plus edge centre, ठीक। पी क्यू गया है बॉडी सेंटर पे, and from one edge centre P is replaced by Q. P गया है सारे फेस सेंटर पे और एज सेंटर पे, Q गया है बॉडी सेंटर पे, और एक एज सेंटर वाला P replace किया गया है Q से।
P गया है फेस सेंटर पे और एज सेंटर पे, Q गया है बॉडी सेंटर पे, and from one edge centre P is replaced by Q। एक एज सेंटर से P को Q से रिप्लेस कर दिया गया। मतलब ये बिल्कुल वैसा ही है कि एक एज सेंटर से P is missing और उसकी जगह पे कौन आ गया है, Q। तो फॉर्मूला बना करके नीचे भेजें। अगले दिन हम लोग इसी से आगे चलेंगे और solid State बड़े मज़ेदार टॉपिक हैं, बस इनको तुम थोड़ा सा विजुलाइज करो, नहीं तो मज़ा नहीं आएगा और मज़ा नहीं आया तो फिर सब बेकार हो जाएगा। चलो आज के लिए इतना रखते हैं हम लोग, ठीक। जा सकते तुम, सो सकते, जाग सकते, जो मन करे वो करो, बाहर नहीं भाग सकते, नहीं पड़ेगा।